सो, इस वीडियो के बाद आप मुझे बहुत सारी दुआ देने वाले हो, क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी का काम मैं आसान कर चुका हूँ इस वीडियो के अंदर, जो कि हमने बहुत पहले ही ईजाद कर दिया था, बट इसका वीडियो मैंने बहुत ज़्यादा डिले कर दिया था। एक्चुअली मैं भूल गया था इसका वीडियो मुझे बनाना था। सो, ये एक सेबर प्लगइन है। सेबर प्लगइन को बहुत परफेक्ट तरीके से कैसे आप यूज़ कर सकते हो। वैसे आपने देखा होगा कि नॉर्मल आपने एक मास्क लिया, मास्क करा, किसी भी चीज़ को एक्स वाई जेड को मास्क करा, फिर उसके ऊपर आपने सेबर प्लगइन डाल दिया, वीडियो को पायलट का सेबर प्लगइन आपने ऐड कर दिया, ये रहा। अब इसके आगे आपने फिर इसको जो भी है सिलेक्ट करा, आपको जैसे कि यहाँ पे कोर है, कस्टम कोर आपने लेयर मास्क कर दिया तो वो यहाँ पर आ गया। अब प्रॉब्लम ये कि ये तो एक स्टेबल इमेज है, जब आपकी इमेज स्टेबल है तो आप उस हिसाब से आपने सेबर प्लगइन को आप मास्क में गए, एम दबाया, मास्क में गए और इसका पाथ है, इसको आप एनिमेट करते गए फ्रेम बाय फ्रेम। यहाँ पे आपने फ्रेम बाय फ्रेम एनिमेट करते गए। बट यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ एक कॉन्टीन्यूस मास्क की, जैसे कि ये, तो यहाँ पे आपने फ्रेम बाय फ्रेम मास्क करते गए करते गए करते गए, एक एक चीज़ को यहाँ पे आप मास्क कर रहे हो। एक ज़माने में मैं भी यही करता रहता था, ये भी यही मैं करता ही रहता था। ये हाथ को मैंने कर लिया मास्क, फिर यहाँ पे सेवर प्लगइन है कुछ एक्स वाई जेड, फिर यहाँ पे अगर मुझे कुछ मास्क करना है तो मैंने यहाँ पे मास्क कर दिया। तो ये सब चीज़ बहुत पुरानी हो चुकी है। अब आपको आगे बढ़ना होगा। आपको आगे कैसे बढ़ना होगा ये मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आप अपने वीडियो को सिलेक्ट कर लो। यहाँ पे मैं वीडियो सिलेक्ट कर ली। यहाँ पर यह आपकी एक नॉर्मल वीडियो है जिसको आपने सिलेक्ट कर लिया, इसको डबल क्लिक कर लो और यहाँ पे जाके एक रोटो ब्रश ले लो। अब रोटो ब्रशिंग करने का एक ट्यूटोरियल ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, जिसको मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझा रखा है। लगभग एक से दो साल पुराना वो ट्यूटोरियल है, बट स्टिल आज भी वो काम करता है। सो आप उसको जाकर देखो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आपको वो मिल जाएगा। और यहाँ पर अब मैं बात कर रहा हूँ रोटोस्कोपिंग की। मान लो ये रोटोस्कोपिंग है, आप गए, आपने ये रोटोस्कोपिंग कर दिया, धीरे धीरे करके आपने रोटोस्कोपिंग कर दिया। और रोटोस्कोपिंग बहुत इजी तरीके से आप कर सकते हैं। ओके, आपने रोटोस्कोपिंग बहुत ही ईजी तरीके से यहाँ पे कर दिया। अब प्लस में ये मैं हटा देता हूँ अभी के लिए।
जैसे कि ये पूरा का पूरा एरिया मैंने रोटोस्कोप कर दिया है और उसके बाद हमें सिंपली एक फॉर्मेट मिल जाएगा यहाँ पर आपका मेन कॉम्प, जैसे कि यहाँ पर आपका मेन कॉम्प ये रहा और मेन कॉम्प के अंदर सेवर प्लगइन को मैं डिसेबल कर देता हूँ। आपका यहाँ पर रोटोस्कोप करने के बाद आपको सिर्फ ही सिर्फ ये दिखेगा, सिर्फ ये दिखेगा आपको रोटोस्कोप करने के बाद। आपका नॉर्मल हाथ चल रहा है, आप के पास ये चीज़ आ गई। अब इसको सिलेक्ट करो जहाँ पे जिस चीज़ को आपने रोटोस्कोप करा है, इसको सिलेक्ट करने के बाद लेयर पर जाओ, लेयर पर जाकर सिर्फ ये ऑप्शन सिलेक्ट कर लो जो है ऑटो ट्रेस का। ऑटो ट्रेस को सिलेक्ट करा, यहाँ पे करंट फ्रेम की जगह वर्क एरिया को सिलेक्ट करो और कुछ भी चेंज नहीं करना है। अगर आप चाहते हो कि एक न्यू लेयर पे काम करे ये, मतलब कि यहाँ पर एक नई लेयर बन जाए और फिर उस पर आप वर्क करो, मतलब कि काइंड ऑफ शेप लेयर वो बन जाएगा, बट मुझे नहीं चाहिए। अगर चाहिए तो आप कर सकते हो, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे सिर्फ ओके कर दो। ओके करने के बाद एक नॉर्मल प्रोसेस होगी ऑटो ट्रेसिंग की, जिसको मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ यहाँ पर, और इसने दोबारा के यहाँ पे रंग बिरंगा मास्क बना दिया है। अब एम दबा के देखो, यहाँ पे आपके मास्क आ चुका है। हो सकता है कि कुछ अननेसेसरी मास्क यहाँ पे बन जाए जो कि हमें ज़रूरत नहीं है, सो, उसमें से आप उनको डिलीट कर सकते हो, जैसे कि ये अभी बनाता हूँ, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ बस। और जो मेरे मास्क बना हुआ है इसके ऊपर मैं सेबर प्लगइन डाल सकता हूँ। इसके ऊपर सेबर प्लगइन ये मैंने डाल दिया है, ये रहा। अब इसको कैसे मैं यूज़ कर सकता हूँ आप ये देख लो। सेबर प्लगइन आपने इसके ऊपर डाल दिया, काइंड ऑफ ये मैं डिलीट कर देता हूँ। अब इसके ऊपर आपने सेबर प्लगइन ऐड कर दिया, ये आपके पास आएगा फॉर्मेट। यहाँ से कुछ भी आप सिलेक्ट कर लो। मैं अब हीट सेलेक्ट कर रहा हूँ और अल्फ़ा मोड के अंदर कुछ नहीं करना, रेंडर सेटिंग के अंदर ब्लैक की जगह ट्रांसपेरेंट कर दो और कस्टमाइज कोर के अंदर सेबर के जगह लेयर मास्क कर दो, दैट्स ऑल. अब इसके नीचे जो लेयर है, मैंने लेयर को ऑलरेडी डुप्लीकेट कर दिया था जो ओरिजिनल है मेरी वीडियो, बस उसको ऑन कर दो और ये काम आपका कर गया।
अब आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मास्क करने की ज़रूरत नहीं है आपको यहाँ पर। यहाँ पे आपका काम ऑलरेडी हो चुका है। तो चाहते हो आप आप अपनी आँख को पहले रोटोस्कोप कर लो और फिर उसके ऊपर ही सेवर प्लगइन को अप्लाई कर लो, या फिर किसी भी चीज़ या फिर किसी भी एक्स वाई चीज़ चीज़ को आप यहाँ पर रोटोस्कोप कर सकते हो। ऑटो ट्रेस करके मास्क बन जाएगा, मास्क के बाद सेवर प्लगइन परफेक्टली यूज़ कर सकते हो। अगर ये चीज़ मुझे पहले पता होती तो मैं कभी भी इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करता, लेकिन अब मुझे पता लग गई है, कॉन्टीन्यूसली मैं वर्क करता रहता हूँ, सीखता रहता हूँ कुछ ना कुछ, तो मैं आपके सामने वो लेकर आ चुका हूँ। और इसी के साथ ही मेरा कोर्स 18 तारीख से ऑन है, 18 जून 2022 से। सो जल्दी से जाके मेरा कोर्स लो और यहाँ पर मैं आपको बहुत ज़बरदस्त चीज़ बताऊंगा जो आपको आपकी लाइफ में या फिर कोई भी कोर्स वाला नहीं बताएगा। सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, as always thanks for watching. So मेरा कोर्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कोर्स की डिटेल्स है, और रोटोस्कोप की डिटेल्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.